Hello friends and welcome back आपके अपने चैनल accounts advice में। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ईयर एंडिंग प्रोसेस के बारे में कि हम अपने पुराने financial year को क्लोज करके अपने न्यू financial year में कैसे मूव कर सकते हैं। ओके, सो आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Tally prime के न्यू अपडेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और आप हमें Telegram और Instagram ग्रुप पे भी फॉलो कर सकते हैं Tally prime के लेटेस्ट नोट्स download करने के लिए। सो, चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। बेसिकली जैसा कि मैंने आपको बोला कि हम ईयर एंड प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। जैसा कि यहाँ पे मैंने एक कंपनी ओपन की हुई है। ओके, इसका जो financial year है वो 21 टू 22 है। अब हमें इसके financial year 22 टू 23 में चेंज करना है, फर्स्ट अप्रैल 22 टू 31 मार्च 23 में। ओके, तो यहाँ पे कुछ फोर मेथड्स होते हैं financial year को चेंज करने के, जो मैं आपको वन बाय वन करके बताऊंगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहली बात तो ये होती है कि जो financial year हमारा होता है वो अप्रैल टू मार्च का पीरियड रहता है। ओके, कि हम एक फ्रेश नोट से अपनी कंपनी को मेंटेन कर सकते हैं। तो सबसे पहला मेथड जो रहता है वो क्या रहता है कि यहाँ पे जो हम अपना करंट पीरियड है, ओके, ये करंट पीरियड हम डायरेक्ट गेटवे ऑफ Tally से ही चेंज कर सकते हैं और न्यू financial year में मूव कर सकते हैं। ओके, वो किस केस में होता है, मान लीजिए आपका डेटा अगर बहुत हैवी है, उसमें बहुत सारे लेजर्स ऑलरेडी हैं, मास्टर्स ऑलरेडी हैं, राइट। सो आप गेटवे ऑफ Tally से ही पीरियड चेंज कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे आपको कुछ बैलेंसेस दिखा देती हूँ। जैसे कि यहाँ पे बैलेंस शीट है, ओके, यहाँ पे करंट लाइबिलिटीज़ का ये अमाउंट है, करंट एसेट्स का ये है, और पीएनएल दिखा देती हूँ। पीएनएल में यहाँ पे जैसे कि परचेज अकाउंट है, closing stok है यहाँ पे। सो, जो नेक्स्ट financial year उस होता है उसमें closing stok अपना क्या बन जाता है, as an opening stock, as an first April 22 जो हमारा यहाँ पे closing stok है वो वहाँ जाके अपना opening stok बन जाएगा। मैं यहाँ पे पूरा पीरियड ले लेती हूँ थर्टी फर्स्ट मार्च 22 तक का। ओके, तो यहाँ पे जो ये closing stok है फोर्टी थाउजेंड का, ये फर्स्ट अप्रैल 2022 में अपना opening stok बन जाएगा। ओके, इसी तरीके से यहाँ पे स्टॉक समरी है। स्टॉक समरी में यहाँ पे हमको फिनिश गुड्स और रॉ मटेरियल की क्लोजिंग क्वांटिटी आ रखी है। ओके, यहाँ पे भी मैं इसका आ, पूरा financial year ले लेती हूँ। सो एज ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 ये हमारी क्लोजिंग क्वांटिटी है। सो, जब हम अपने नेक्स्ट financial year में मूव करेंगे तो ये हमारी ओपनिंग क्वांटिटी बन के आएगी। ओके, सो यहाँ से हम डायरेक्ट ऑल्ट एफ टू करके यहाँ से हम पीरियड को चेंज कर सकते हैं एज वन फोर 22 टू थर्टी फर्स्ट मार्च 23। ठीक है, अब यहाँ से हमने डायरेक्ट पीरियड को चेंज कर लिया। ओके, यहाँ पे अब मैं आपको बैलेंसेस शो करती हूँ। देखिए अब यहाँ पे जो अपना, यहाँ पे जो अपने बैलेंस थे पुराने वाले वो यहाँ से सारे निकल गए हैं और यहाँ पे हमारा ओपनिंग स्टॉक आ गया है फोर्टी थाउजेंड, राइट। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि अपना क्लोजिंग है फोर्टी थाउजेंड, तो यहाँ पे अपना ओपनिंग भी क्या है फोर्टी थाउजेंड ही है। अभी ओपनिंग और क्लोजिंग इस वजह से मैच हो रहा है क्योंकि यहाँ पे अभी हमने न्यू financial ईयर में कोई भी एंट्री नहीं की है। ओके, इसी तरीके से अब स्टॉक समरी हम अगर देखेंगे तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी टू के अकॉर्डिंगली हमारा closing balance आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने कोई एंट्री नहीं की है। हम एंट्री करेंगे तो ये यहाँ पे हमारा चेंज हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे एफ ट्वेल्व करके यहाँ पे शो opening balance को येस करूँगी तो देखिए अपना opening balance भी सेम आ रहा है। ओके, जब यहाँ पे हम एंट्री करेंगे तो ओपनिंग और क्लोजिंग के बीच में डिफरेंशिएशन आ जाता है। ठीक है, सो एक मेथड तो हमारा ये हो गया कि हम डायरेक्ट गेटवे ऑफ Tally से ही ऑल्ट एफ टू करके अपना financial ईयर यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं, अपने पुराने financial ईयर से कंपनी को मूव करके न्यू financial ईयर में शिफ्ट कर सकते हैं। नाउ सेकंड होता है हमारा split data. ओके, अगर हमारे डेटा की वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है और अगर हम उसी डेटा में कंटिन्यू करते रहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन हैंग होने लगते हैं, हम उतना इफेक्टिवली वर्क नहीं कर सकते जितना पहले कर रहे थे। ओके, सो स्प्लिट हम डेटा कर सकते हैं न्यू financial ईयर में, यानी कि जो पिछले साल का डेटा होता है वो पिछले साल में रह जाता है और जो नया financial ईयर का डेटा होता है वो एक नई कंपनी हमको बन के आ जाती है new finance new financial year से। अगर आप अपनी कंपनी को एक new financial year new batch से स्टार्ट करना चाहते हैं फ्रेश नोट पे, तो आप split data कर सकते हैं। उसकी वीडियो हमने ऑलरेडी बनाई हुई है, उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो आप चेक इन आउट कर लीजिएगा। नाउ थर्ड वे हमारा होता है इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना। अगर आप स्प्लिट भी नहीं करना चाहते, ऑल्ट एफ टू से पीरियड भी नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि एक न्यू कंपनी आप फ्रेशली बनाएँ वापस से, तो आप न्यू कंपनी को बनाकर उसमें से लेजर्स, मास्टर्स और ऑल मास्टर्स को एक्सपोर्ट करके with your closing as an opening balance आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं अपनी न्यू financial ईयर वाली कंपनी में। ओके, और अगर आप चाहते हैं कि उसका बैलेंस ना आए आपकी न्यू कंपनी में, तो उसकी भी कॉन्फ़िगरेशन होती है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाली वीडियो भी हमने बनाई हुई है, उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेक इन आउट कर सकते हैं। बेसिकली मैं आपको फिर भी बता देती हूँ, जैसे कि हम यहाँ पे एक्सपोर्ट पे जाते हैं, ठीक है, हम मास्टर्स एक्सपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पे हम कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे और शो मोर करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो ये ऑप्शन आ रहा है ना, export closing balance as opening balance, अगर आपको आपके लेजर्स या फिर ऑल मास्टर्स का बैलेंस चाहिए तो आप यहाँ पे येस कीजिए और यहाँ पे ये आपकी डेट पूछेगा कि क्लोजिंग एज ऑन आपको कौन से क्लोजिंग को एज एन ओपनिंग वहाँ पे ट्रीट करवाना है, तो यहाँ पे आपको डेट स्पेसिफिक कीजिए और आप इसको लेजर्स को और ऑल मास्टर्स को एक्सपोर्ट करके न्यू कंपनी में इंपोर्ट करिए। फिर वो जो पर्टिकुलर न्यू कंपनी है उसको आप न्यू financial ईयर के साथ आपका न्यू एंट्रीज करके आप स्टार्ट कर सकते हैं काम। और अगर आपको क्लोजिंग नहीं चाहिए एज एन ओपनिंग तो आप सिंपल सा इस ऑप्शन को नो रखिए, बाकी एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर लीजिए।
वो आप हमारी प्रीवियस वीडियो में चेक कर लीजिएगा, उसमें मैंने प्रॉपरली बताया हुआ है कि किस बिहेवियर के साथ आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइज इसी तरीके से आप न्यू financial year पे मूव कर सकते हैं एंड मेक श्योर कि आप financial year चेंज करने से पहले या फिर कुछ भी एक्टिविटी करने से पहले अपने डेटा का बैकअप ज़रूर रखें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है डेटा का बैकअप रहना। ओके, सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। जल्दी मिलेंगे एक न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए। धन्यवाद।